शायद आपको ये नहीं पता है कि आपके साइट के अंदर अगर मंथली 500 विजिटर आ रहा है तब भी आप जो है इस तरीके से अलग से पैसे कमा सकते हो। दिन ब दिन आपका लिस्ट बढ़ते जा रहा है और जितना लिस्ट आपका बढ़ते जाएगा उतना ही जो है आपको अच्छा अमाउंट ऑफ पैसा मिलना शुरू हो जाएगा। ओके, मैंने थंबनेल पे ये लिखा हूँ कि Blogging Se Paise Kamane के 10 तरीके। शायद आपको मेरे से और भी ज्यादा तरीके मालूम होगा, मतलब 10 से 12 हो सकते हैं, 15 हो सकते हैं, 20 हो सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे आता है जब खुद की बारी आता है ना कि खुद के ब्लॉग के लिए इन सारे तरीकों को जो है एक्सप्लोर करना कि वाकई में मेरा ब्लॉग इसके लिए फिट है या नहीं। इस तरीके से हम Blogging से पैसे एक्सटर्नली, मतलब जो पैसे तो एडसेंस से आ ही रहा है उससे ज़्यादा पैसे हम कमा सकते हैं या नहीं। आज की इस वीडियो में हमने उसी का सोल्यूशन लेके आया हूँ। मैं कोशिश करूंगा जितना हो सके प्रैक्टिकल वे में मैं आपको समझाऊंगा कि कैसे आप जो है इन सारे तरीकों को खुद के लिए, कि कैसे जो है इन सारे तरीकों को खुद के खुद के ब्लॉग के लिए आप उसको एक्सप्लोर करेंगे एंड उससे पैसे कमाना स्टार्ट करेंगे। ये जो 10 तरीके मैंने यहाँ पे लिस्ट किया हो ये आम है, मतलब ये सबको पता होना चाहिए, शायद आपको भी पता है, लेकिन वही प्रॉब्लम है कि कैसे खुद के लिए इसको एक्सप्लोर करें। सबसे पहला तरीका तो वही है ना कि एडसेंस, मतलब एड नेटवर्क। एडसेंस को छोड़ के अगर एडसेंस नहीं मिल रहा है तो ये जो एक की ज्वाइन कर सकते हो, अदरवाइज मोनेटाइज मोड हो गया, अदरवाइज बहुत सारे बड़े बड़े एड नेटवर्क जो आज के दिन में एग्जिस्ट करता है जिससे लोग अच्छा पैसा अर्न करते हैं। तो पहला ऑप्शन तो यही है कि ब्लॉग आपने बनाए हो, अपने अच्छे कंटेंट डाल रहे हो और आपका ट्रैफिक आना शुरू हो चुका है और आपने पहला मोनेटाइजेशन आपके ब्लॉग के लिए एड नेटवर्क को फिट किए हो, चाहे एडसेंस, चाहे एडेक्स, चाहे और थर्ड पार्टी कुछ भी हो, राइट। अब दूसरा जो तरीका है मोनेटाइजेशन करने का वो एफिलिएट्स। आपको पता होगा एफिलिएट्स के बारे में, अमेजन एफिलिएट्स काफी पॉपुलर है। अगर आपका ब्लॉग का कंटेंट किसी निच ओरिएंटेड है या किसी प्रोडक्ट ओरिएंटेड है तो इजीली आप उस प्रोडक्ट की जो है एफिलिएट लिंक को अपने ब्लॉग के अंदर प्लेस कर सकते हो। उससे जो कुकीज लिंक जनरेट होगा, अगर यूजर जो है डायरेक्ट आपके लिंक से बाई करेगा या एक बार आपके लिंक पे क्लिक किया कुछ दिन बाद जाके बाई कर रहा है, फिर भी जो है आपको पैसा मिलता रहता है। एफिलिएट्स को मैं थोड़ा सा समराइज कर दूं, आपका ब्लॉग किसी निच ओरिएंटेड होना चाहिए या पॉपुलर होना चाहिए। ऐसे बहुत सारे पॉपुलर ब्लॉग है जो अलग अलग निच पे काम कर रहे हैं और सभी निच का एफिलिएट्स करते हैं, लेकिन शुरुआत में आप वो नहीं कर सकते हो। आप एक निच ओरिएंटेड, आप एक टॉपिक ओरिएंटेड या प्रोडक्ट ओरिएंटेड ब्लॉग चला रहे हो तो उस केस में आप एफिलिएट्स ज्वाइन हो सकते हो। एफिलिएट्स बहुत तरह का होता है, डिजिटल प्रोडक्ट का एफिलिएट्स होता है, फिजिकल प्रोडक्ट का एफिलिएट्स होता है, ठीक। जैसे हमारे ही फील्ड की बात कर लीजिए, जैसे हम यहाँ पे चाहे तो वेब होस्टिंग के एफिलिएट्स कर सकते हैं, हम चाहे तो किसी Digital Marketing टूल्स के एफिलिएट कर सकते हैं, हम चाहे तो किसी ईमेल मार्केटिंग टूल्स के एफिलिएट कर सकते हैं। तो इस तरीके से एफिलिएट्स से भी जो अच्छा खासा पैसा जनरेट होता है। लेकिन एफिलिएट्स ब्लॉग चलाने चलाने के लिए कुछ छोटा मोटा टर्म्स एंड कंडीशन गूगल का रहता है, उसको आपको फॉलो करना होगा। लेकिन आज हम टर्म्स एंड कंडीशन के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं डायरेक्टली मोनेटाइजेशन वे के बारे में कि क्या क्या वे है जिसको आप अपने लिए यूज कर सकते हो। ट्राई करो, अगर आप नहीं कर रहे हो ना, सिर्फ आप डिपेंडेंट हो कि गूगल एडसेंस के ऊपर, तो आप जो भी कंटेंट लिख रही हो कोशिश करो कि उसका एफिलिएट्स लिंक ज्वाइन होना और वहां पे मतलब आपके ब्लॉग के अंदर उस एफिलिएट प्रोडक्ट्स को इंटीग्रेट करना, पैसा बनता है। नेक्स्ट यानी नंबर 3 में मैं जिस तरह आता हूँ, ये काफी पॉपुलर है। शायद शायद आप समझ रहे हो कि मेरा ब्लॉग बिल्कुल नया है, इसमें ट्रैफिक तो ज़्यादा नहीं है, क्या इस तरीके से हम पैसे कमा सकते हैं? देखो, मैंने यहाँ पे साउंड मी लाउड, W B beginner and Hostinger की ब्लॉग ओपन करके रखा हूँ और इन सभी में मैं एक ही तरह का पोस्ट ओपन करके रखा हूँ कि आ, वो how to make money blogging बारह मोनेटाइजेशन स्ट्रेटेजीज यहाँ पे बताया। डब्ल्यू पी बिगिनर जो उन्होंने बताया कि thirteen thirty proven ways to make money online, but जो साउट मी लाउड है इन्होंने भी बताया कि nine proven ways to earn money online या अर्न मनी फ्रॉम Blogging. तो इन सभी में आप देखेंगे जो तरीका बताया गया है उन सब में प्रायोरिटी दिया गया है पेड रिव्यूज या स्पॉन्सर्ड कंटेंट। मैं इसके बारे में थोड़ा सा आपको और ज़्यादा समराइज कर दूंगा, लेकिन समझ लो कि इन्होंने भी जो है डब्ल्यू बी बिगिनर पे भी अगर आप जाओगे तो इन्होंने भी बताया कि सेल्फ स्पॉन्सर्ड ब्लॉग पोस्ट, इन्होंने भी इसको प्रायोरिटी दिया है, तीसरी चौथे नंबर पे इसको प्लेसमेंट किया है। और होस्टिंगर के ब्लॉग पे भी आप जाओगे तो यहाँ पे भी बताया गया है कि भाई राइट स्पॉन्सर्ड कंटेंट, जिसको इन्होंने थर्ड नंबर पे मतलब रखे हैं कि ये भी एक अच्छा वे है। तो इन सारे लोगों की ब्लॉग पोस्ट को देखते हुए मैंने भी जो है गेस्ट पोस्ट सर्विस, जिसको आम भाषा में बैकलिंक सेलिंग कहा जाता है, उसको हमने नंबर थ्री में प्लेसमेंट किया है। बहुत अच्छा पैसा मिलता है, जितना साइट आपका पुराना होता जाएगा ना, बैकलिंक सेल करके आपको अच्छा पैसा अर्न हो सकता है। अगर आप इस फील्ड में थोड़ा सा एक्सप्लोर करेंगे, लोग थाउजेंड डॉलर में भी जो आपका बैकलिंक सेल करता है। लेकिन आपके दिमाग में सवाल ये चल रहा होगा कि भाई मेरा तो साइट नया है, मैंने जो कुछ महीने स्टार्ट किया हूँ, क्या मैं बैकलिंक सेल आउट कर सकता हूँ? कर सकता हूँ। अगर आपका साइट का डी ए चार है या पाँच है, आपका मंथली ट्रैफिक ओनली फाइव हंड्रेड आ रहा है, फिर भी आप बैकलिंक सेल करके पैसे कमा सकते हो। उसके लिए प्लेटफॉर्म पे जाना होगा और आपको खुद को रजिस्टर करना होगा। प्लेटफॉर्म, जब मैं ये तरीका फाइंड आउट कर रहा था कि Blogging से पैसे आप कैसे कमाओगे, मैं थोड़ा एक्सप्लोर भी कर, करके दूंगा आपके लिए ताकि आपको जो आसानी हो जाए। तो मेरे को मिला linkoback डॉट कॉम। देखो linkoback डॉट कॉम जो है ना, ये एक गेस्ट पोस्ट सर्विसिंग वेबसाइट का लिस्टिंग प्लेटफॉर्म है और जो यूजर मतलब बैकलिंक देना चाहते हैं और जो यूजर बैकलिंक लेना चाहते हैं वो दोनों यहाँ पे आके मिलता है और यहाँ से जो है दोनों का कन्वर्सेशन होता है। प्लेटफॉर्म पे अगर आप लिस्ट कर दोगे ना तो आपका कन्वर्सेशन होने के चांसेस बहुत बन जाता है। कन्वर्सेशन मीन्स कि आपको आपने जो बैकलिंक सेल आउट करना चाहते हो उसमें जो है कस्टमर्स आप या दूसरे ब्लॉगर्स जो है आपको रिक्वेस्ट बहुत जल्दी कर देगा और आप अच्छा खासा अमाउंट में जो है बैकलिंक को सेल आउट कर सकते हो। उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको ऐड लिस्टिंग के अंदर क्लिक करना होगा एंड आपने पहले से लिस्टिंग करके रखे हो तो आपको यहाँ पे सिंपली साइन इन करना होगा। अगर आप बिल्कुल नए हो, बिगिनर हो, तो आपको यहाँ पे रजिस्टर ऑप्शन के अंदर क्लिक करना होगा। अगर आप बैकलिंक सेल करना चाहते हो तो यहाँ पे मैंने ऐड लिस्टिंग की ऐड लिस्टिंग पे क्लिक किया। अब आपको यहाँ पे ईमेल डालना है, आपको एक पासवर्ड बना लेना है, ओके, एंड रजिस्टर बटन के अंदर क्लिक करना है। सिंपली जैसे आपने रजिस्टर बटन के अंदर क्लिक किया, देखो यहाँ पे बता रहा है कि please check your email to activate your account. आपने जिस ईमेल से यहाँ पे रजिस्टर कर रहे हो उस ईमेल पे जो वेरिफिकेशन मेल गया है उसको आप डेफिनेटली वेरीफाई कर लीजिएगा। वेरिफिकेशन ईमेल के अंदर आपको जो लिंक मिलेगा उस लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो आपका ईमेल भी वेरीफाई हो जाएगा और साथ में आपको एक नया पेज पे लेके जाएगा जहां पे आप अपने वेबसाइट से रिलेटेड सारे चीजें यहाँ पे इनपुट करेंगे। जैसे कैटेगरी क्या है, आप एक प्रोफाइल इमेजेस बनाएंगे, आपका नाम लिखेंगे, लास्ट नेम लिखेंगे, पोर्टफोलियो जो इन्फॉर्मेशन होता है उसको सबमिट करेंगे, उसके बाद सेव चेंजेस करेंगे। तो इस तरीके से आप इस पोर्टल पे अपने साइट को एंट्री करा दो, अपने साइट को यहाँ पे पुट कर दो और उसके बाद आपको यहाँ से जो कन्वर्सेशन देखने के लिए मिल जाएगा। लेकिन ये प्लेटफॉर्म कैसा है उसको अगर आप थोड़ा सा देखेंगे, ये प्लेटफॉर्म काम कैसे करेगा एज ए सेलर और एज ए बायर। लेकिन आज हम लोग सेलर की बात करें क्योंकि आपको अपने ब्लॉग से अर्न करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि when you come to our platform you fill the details of your website. आपको अपना वेबसाइट सबमिट करना है, उसका डीएपीए क्या है उसको सबमिट करना है, क्या ट्रैफिक आ रहा है उसको सबमिट करना है। उसके बाद प्लेटफॉर्म जो उसको वेरीफाई कर लेगा कि आपने जो क्रेडेंशियल यहाँ पर डाले हो वो वाकई में सही है। एंड उसके बाद after submitting the form when buyer wants to buy your link, जब बायर आता है और आपके लिंक से मतलब आपके साइट से एक बैकलिंक बाय करता है, उसके बाद यहाँ पे देखिए the buyer approves, after that the payment is transfer of of your account. ठीक, बायर क्या करेगा, आपको पोस्ट देगा कि भाई ये पोस्ट आपके साइट के अंदर पब्लिश करो। आप खुद को उसको जांच करोगे कि हाँ ये पोस्ट मेरे साइट पे जाने के लायक है या नहीं। अगर आपको लगता है कि ये पोस्ट वेल है, अच्छा है, मैं इसको पब्लिश कर सकता हूँ, तो आप पब्लिश कर दीजिए। जैसे बायर ने वहां पे कंफर्म कर देगा, मतलब बायर जब पहली बार आएगा और आपके यहाँ पे बैकलिंक बाय करने के लिए उन्होंने ऑर्डर डाल देगा ना, तो उनके अकाउंट से पैसे कट के linkoback के अकाउंट पे आ जाएगा। और उसके बाद बायर जब कंफर्म करेगा कि हाँ मेरे को बैकलिंक मिल गया है, तब linkoback जो है आपको पैसा सेंड कर देगा। और यहाँ पे प्लेटफॉर्म फीस के तौर पे शायद 20% आपको जो है एज ए कमीशन वो लोग रखेगा और उसके बाद पैसा जो है आपके खाते में आ जाएगा। इस प्रोसेस को कंप्लीट करने में 3 से 5 दिन की टाइम लग सकता है। तो इस तरीके से ये जो प्लेटफॉर्म है वो वर्क करता है। इसमें आप भी सिक्योर रहते हो, अगर आप बैकलिंक सेल करते हो तब भी आप सिक्योर हो, अगर आप बैकलिंक बाय करने के लिए जाते हो तब भी आप सिक्योर हो। तो इस तरीके से ये प्लेटफॉर्म वर्क करता है। अगर आप देखेंगे linkoback पे छोटे से लेके बड़े साइट्स यहाँ पे लिस्टेड है और यहाँ से अच्छा खासा पैसा जो है बैकलिंक सेल करके अर्न करता है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देखो टेक्नोलॉजी की हम बात कर ले तो दर्शक यहाँ पे आप देखो अलग अलग तरह का साइट है जिसमें आप देख सकते हो कि यहाँ पे बैकलिंक ट्रैफिक जो फोर्टी थाउजेंड का है और बैकलिंक सेल कर रहा है, एक बैकलिंक के लिए उन्होंने ढाई हज़ार की चार्जेस करता है। ट्रैफिक जो पैंतीस सौ का है और उन्होंने एक बैकलिंक सेंड करने के लिए दो हज़ार लेता है। अगर आपका ट्रैफिक पाँच सौ भी है ना तो आप मिनिमम यहाँ पे पाँच सौ रुपीज़ जो है बैकलिंक के लिए चार्ज कर सकते हो और आपको यहाँ से अच्छा कॉन्वर्सेशन मिलता भी है। एंड नेक्स्ट जो तरीका है जिस तरीके से आप पैसे कमा सकते हो वो है पेड रिव्यू कंटेंट। आपने किसी नीच ओरिएंटेड ब्लॉग चला रहे हो, फॉर एग्जाम्पल मेरे केस में मैंने जो है डिजिटल मार्केटिंग टूल रिलेटेड जो ब्लॉग चलाता हूँ तो उसमें क्या होता है कि मेरे को नीच ओरिएंटेड ऐसे बहुत सारे जो है कंपनी है ना जो आपको पोस्ट तो नहीं दे, देखने का, आपको जैसे उस प्रोडक्ट के बारे में जैसे हम लोग यूट्यूब में करते हैं कि इसी प्रोडक्ट का रिव्यू करते हैं तो उस तरीके से हम लोग रिव्यू पोस्ट लिखते हैं और हमारे साइट के अंदर डालते हैं। बट उससे पहले हम कंपनी को सेंड करते हैं कि भाई देखो पोस्ट सही ढंग से बना है या नहीं, वो लोग जैसे अप्रूव कर देगा और पैसा पेमेंट कर देगा तो हम, तो हम लोग जो लाइफ टाइम के लिए उनकी पोस्ट को हमारे साइट के अंदर पब्लिश कर देते हैं। देखो यहाँ पे दो कंडीशन होता है, इसमें भी जो हमने linkoback की बात किया, linkoback के अंदर भी सेम कंडीशन है। चाहे तो आप इसको ईयरली रखो कि हम जो लिंक सेल कर रहे हैं वो एक साल के लिए, या आप चाहे तो एक आ, मतलब लाइफ टाइम के लिए भी जो यहाँ पे फिट कर सकते हो कि हमने जो लिंक आपको देंगे जिसके बदले आप मेरे को पैसा दे रही हो, उसमें आपका लिंक जो है लाइफ टाइम तक रहेगा मेरे साइट के अंदर, राइट। तो उसी तरीके से पेड रिव्यू कंटेंट के अंदर भी हम लोगों को खुद को कंटेंट लिखना पड़ता है, कंपनी जस्ट उनकी प्रोडक्ट के बारे में बता देता है, उसका ओवरव्यू दे देता है, उस ओवरव्यू के बेसिस पे हम लोग उस प्रोडक्ट को एक्सप्लोर करते हैं और उनके सारे इमेजेस, वीडियोस जो है सब कुछ लेके हमने एक अच्छे से बढ़िया से पोस्ट डाल देते हैं और उसके अकॉर्डिंग जो है आ, मतलब हम लोग चार्ज करते हैं। तो यहाँ पे भी अगर आपका साइट किसी स्पेसिफिक नीच ओरिएंटेड है ना, तो आपको छोटे साइट के अंदर भी जो आपको इस तरीके से स्पॉन्सरशिप पोस्ट जो आपको देखने के लिए मिल जाएगा। नेक्स्ट जो है paid ads. Paid ads means कि आपकी जो वेबसाइट है उसके टॉप बार में किसी कंपनी ने बताया कि आपका नीच ओरिएंटेड साइट है अगेन, तो उसमें एक कंपनी ने बताया कि भाई मेरा फॉर एग्जांपल मान के चलो कि आपका न्यूज़ साइट है, तो जोमेटो ने आपको बताया कि भाई जोमेटो का जो बैनर है, छोटा सा बैनर है, वो हमेशा आपकी वेबसाइट के टॉप में होना चाहिए। उसके बाद आप किसी थर्ड पार्टी ऐड देगा कोई इशू नहीं है। या कंपनी चाहते हैं कि हम मतलब बैनर एड्स पे, मतलब जो हेडर एड्स होता है वहाँ पे प्लेसमेंट करने के लिए जो साइट ओनर होता है वो ज़्यादा पैसा मांगता है, तो वो लोग साइड बार में भी जो प्लेसमेंट करता है कि भाई हमेशा साइड बार में ये ऐड दिखना चाहिए। यह अन्य सारे जगह होता है जहाँ पे वो लोग ऐड चलाएंगे और उनके बदले जो है एक एक्स अमाउंट पैसा जो है पर महीने, पर ईयरली या लाइफ टाइम के लिए आपको पे करेगा। बट इस केस में लाइफ टाइम होता नहीं है, इस केस में ज़्यादातर जो है पर मंथ के हिसाब से जो डील होता है। तो ये भी एक तरीका है जहां से आप अपने ब्लॉग से पैसे कमा सकते हो। देखो इसको एग्जीक्यूट आपको करना होगा। मान के चलो कि आपके पास पेड रिव्यू कंटेंट का जो है ईमेल नहीं आ रहा है, बट आप किसी ऐसे प्रोडक्ट है जिसको आप खुद रीच आउट कर सकते हो कि भाई या सर मैंने जो है इस तरीके से नीच ओरिएंटेड ब्लॉग चला रहा हूँ, ये मेरा स्टैट्स है, ये मेरा विजिटर्स है, आप चाहे तो आपका कंटेंट हमारे यहाँ पब्लिश करा सकते हो। तो वो लोग जो है उसके बाद उसके नज़र में आएगा और डेफिनेटली आपको जो है बैक करता है। ऐसा नहीं कि हमेशा आप हाथ पे हाथ धो के बैठे रहोगे कि मेरे पास जो है जो स्पॉन्सर वाले है वो आएगा। आपको खुद जो उनको रीच आउट करना पड़ेगा कि सर यहाँ पे आपका एक एड्स लगा सकते हो, एक बैनर एड्स लगा दो, हम लोग इस प्लेसमेंट को रखे हैं, खाली रखे आपके लिए कुछ कम कर देंगे। तो उस हिसाब से कंपनी तो अप्रोच आपको सेंड करना होगा, उसके बाद आपको डेफिनेटली जो कन्वर्सेशन देखने के लिए मिलता है। बट थोड़ा सा आप अपनी ओर से भी जो है यहाँ पे अप्रोच करो, सही ढंग से एक ईमेल बनाओ, बढ़िया ढंग से ईमेल बना के जो कंपनी को सेंड कर दो, देखोगे आपको जो स्पॉन्सर भी आने लगेगा। पेड एड्स अगर आप लगाना चाहते हो, अपने कुछ प्रीमियम प्लेसेस प्रीमियम प्लेसेस बना के रखो आपके साइट के अंदर, तो भी लोग जो है पेड एड्स लगाते हैं। उसके बाद कोर्स सेल हो जाता है। अगर आपका नीच ओरिएंटेड है, अगेन कैटेगरी वाइज आप काम कर रहे हो, आप एक टीचर हो या आप एक वेब डेवलपर हो या आप एक ब्लॉगर हो, आप Blogging सिखाना चाहते हो, तो उस केस में जो आप कोर्स वगैरह सेल कर सकते हो आपके उस साइट के थ्रू। पार्टनर विद ब्रांड्स, ऐसा हो सकता है कि आपने किसी पर्टिकुलर एक ब्रांड के साथ कुछ टाइम के लिए पार्टनर डील कर लिया हो कि उसी ब्रांड का पोस्ट जो है हम लिखेंगे, एक नहीं बल्कि पांच ब्रांच में हो गया, दैट्स मीन कि दस पोस्ट लिखेंगे, बीस पोस्ट लिखेंगे, उसके बदले आपको एक ह्यूज अमाउंट ऑफ पैसा दिया जाता है। ये भी एक तरीका है जो आप अपने ब्लॉग से पैसे कमा सकते हो। अगेन वही बात है कि आपको ब्रांड्स तक खुद जो रीच आउट करना होगा अगर ब्रांड्स आप तक नहीं पहुंच रहा है तो ठीक।
उसके बाद देखो यहाँ पे मोनेटाइज ईमेल मार्केटिंग, आपका कोई ऐसा नीच है जहाँ पे आप ईमेल कलेक्शन कर रहे हो तो वो जो ईमेल का जो आपका लिस्ट बने हैं वो लिस्ट जितना बढ़ता जाएगा आपको उतना अच्छा पैसा मिलता जाएगा। ईमेल का जो लिस्ट है वो कंपनी को सेल आउट नहीं करना है, वो लिस्ट आप ही के पास रहेगा, बट कंपनी को आप अगेन अप्रोच करो या कंपनी आपको अप्रोच करे कि आपके ईमेल लिस्ट पे हमारे इस प्रोडक्ट की एक ईमेल को ब्लास्ट कर दीजिए, या आप कंपनी के अप्रोच करो कि मेरे पास जो है फाइव थाउजेंड की ईमेल लिस्ट है, आप ये प्रोडक्ट दीजिए, एक अमाउंट पैसा दीजिए, मैं जो है एक ईमेल सेंड कर देता हूँ, दो ईमेल सेंड कर देता हूँ। तो इस तरीके से भी जो ईमेल लिस्ट बना के ईमेल कलेक्शन करके भी जो अच्छा खासा पैसा Blogging से बनता है। उसके बाद जो तरीका है वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, थोड़ा सा क्रिटिकल है, जैसे मेंबरशिप प्रोग्राम ऐड करना कि आपके साइट के अंदर जो पोस्ट जा रहा है वो अच्छा जा रहा है, आप चाहे उससे भी अच्छा, उससे भी वेल रिसर्च के साथ जो पोस्ट जाएगा, बट वो पोस्ट आपके साइट के अंदर जो मेंबर बनेगा, जो पेड मेंबर बनेगा, उन्हीं तक जाएगा। तो उस केस में भी जो आप मेंबरशिप प्रोग्राम ऐड करके आप अपने ब्लॉग से पैसे कमा सकते हो। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप अपने ब्लॉग के अंदर आज ही जो पेड मेंबरशिप का जो सेटअप है उसको आपने कर दिया और आपका मेंबरशिप भर भर के आने लगेगा। उसके लिए भी आपको रीच आउट करना होगा। अगर आपका ईमेल लिस्ट है तो उनको मतलब उनको बताना पड़ेगा कि उन्होंने ये इस तरह का कंटेंट बनाएंगे और ये कंटेंट हम जो पेड मेंबर को देने वाले हैं। तो उस तरीके से लोगों तक रीच आउट आपको करना होगा, या लोगों को पता होना चाहिए कि आपने जो पेड मेंबरशिप के अंदर किस टाइप ऑफ कंटेंट देने वाले हो, क्या प्रीमियम चीजें देने वाले हो, ताकि लोग आपको पैसा देके आपके साइट के अंदर पेड मेंबरशिप ले। और नेक्स्ट जो तरीका है ये हमारे इंडिया को छोड़ दीजिए, बाहर कंट्री में ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, जो कि ask for donation crowd funding. यानी आप बहुत सारे साइट के अंदर देखेंगे वहाँ पे एक छोटा सा बटन दिया गया है कि आप देखेंगे कि buy a cup of coffee, ठीक, तो उस तरीके से जो है एक कप कॉफी के लिए आप कुछ पैसा दे दीजिए। तो उस तरीके से ना क्राउड फंडिंग में चलता है। बाहर कंट्री में बहुत सारे ऐसे साइट्स है जो सिर्फ क्राउड फंडिंग से चलता है और अच्छा खासा क्राउड फंडिंग वो लोग लेता है, क्योंकि वो लोग का कंटेंट जेन्युइन होता है। ऐसा कंटेंट होता है ना, लोगों की एक प्रॉब्लम को सॉल्व करके जाता है, तो लोग कुछ पैसे उनको जो है डोनेट कर देता है। डोनेशन से जो है अच्छा खासा जो है साइट चलता है। ये भी एक तरीका है जिससे आप पैसे कमा सकते हो। तो इन दस तरीके से आप पैसे कमा सकते हो। हर एक तरीके को कैसे आपको एक्सप्लोर करना है, कैसे लोगों तक रीच आउट करना है, उसका एक छोटा छोटा समरीज मैंने आपको बता दिया हूँ। I hope कि आप जो इंप्लीमेंटेशन करने की कोशिश करेंगे और उससे आप कॉन्वर्सेशन निकल सकते हो। अगर आप कोशिश करेंगे तभी बनेगा, ऐसा नहीं कि आपके पास खुद ब खुद चल के आ जाएगा। कुछ चीज़ें चल के नहीं आ रहा है बट आपके पास ऑप्शंस है तो आप उन तक चल के जाओ, देखो आपको कन्वर्सेशन मिल जाएगा। चलो I hope कि ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल पसंद आई चैनल चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब करके रखो यार। ऐसे ही हमने जो है कंटिन्यू कर दिया है चैनल को और अच्छा खासा जो है कंटेंट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप बहुत खुश रहिए, दूसरों को ढेर सारे खुशियाँ बांटते रहिए। Okay bye.